Hello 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 students, welcome back in engineer Sahil ka Gyan. And आज की हमारी प्लेलिस्ट का टारगेट है diameter of the Newton's ring. Last video में हमने न्यूटन्स रिंग का एक्सपेरिमेंट देखा, उसकी थिकनेस निकाल के दिखाई। अब अपन देखने वाले हैं diameter कैसे निकालते हैं उस न्यूटन्स रिंग का। अगर आपने नहीं देखी तो please watch out, link in description. Okay, तो हमारे पास दो रिंग निकली थी, एक तो ब्राइट एक डार्क, ठीक है। तो ये ब्राइट का केस हो गया जिसमें कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस निकल गई इन थिन फिल्म, ठीक है। नाउ पाथ डिफरेंस जो होता है उसका फॉर्मूला देखो, ये याद करना ही पड़ेगा। ये फॉर्मूला होता है two micro T cos theta plus lambda by two, lambda is your wavelength at here. Now we are finding for the nth order of the bright fringe, nth number की, तो उसका पाथ डिफरेंस क्या होता है, एन लैम्डा होता है, क्योंकि ब्राइट फ्रिंज में बाकी बहुत बड़ा होता है as compare to other, so N lambda बोला जाता है इसको। नाउ अगर अपन इसकी वैल्यू यहाँ पे रख दे ये वाली, तो अपन को इस तरह का आउटपुट देखने को मिलेगा। अगर मैं इसको इस तरफ ले जाऊँ तो क्या बनेगा, तो ये बनेगा N lambda minus N by two. इसको सोल्व करोगे तो two N minus one lambda by two, right, ये बनेगा। तो इसकी वैल्यू मैंने यहाँ पे ये रख दी। अब कोस थीटा की थीटा की वैल्यू बहुत जीरो रखते हैं अपन, क्योंकि परपेंडिकुलर आती है तो थीटा की वैल्यू जीरो हो गई, तो कोस कोस थीटा की वैल्यू यहाँ पर वन हो गई, वन हो गई तो यहाँ पे वन हो गया, तो ये क्या बन गया two micro T N, N H के लिए निकाल रहे हैं, एन आ गया इसलिए N H equal to two N minus one lambda by two. Now T N की वैल्यू अपन ने प्रीवियस वीडियो में देखी थी, यानी थिकनेस की वैल्यू जो निकाली थी अपन ने वो ये निकाली थी R N square upon two R. So we will use that value at here, हमने यहाँ पे पुट कर दी इस वैल्यू को। नाउ टू से टू कट जाएगा एंड एंड हमें आर की वैल्यू चाहिए at the end, we want the diameter, तो diameter कैसे निकलेगा, रेडियस होगी तो diameter ऑटोमेटिक निकल जाएगा उस रिंग का, रिंग का बात हो रहा है यहाँ पे, तो आर एन, ठीक है। सपोज करो यहाँ स्क्वायर है तो यहाँ पर two N minus one lambda और आर ऊपर चल जाएगा तो आर आ गया, नीचे टू का टू रह गया और ये माइक्रो नीचे आ गया, माइक्रो नीचे आ गया एंड आर स्क्वायर स्क्वायर इस तरफ आएगा राइट साइड में, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, रूट बन जाएगा, तो वन बाई टू हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है क्या। अब diameter होता है, diameter जस्ट डबल होता है तो D equal to two R होता है। तो नाउ सर इसके according D N equal to two R N हो गया, टू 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 बाहर हो गया एंड ये अंडर रूट में ये पूरी वैल्यू हो गई, राइट। अब इस टू को भी अंदर ले जाना चाहता हूँ, तो अगर अंदर जाएगी तो ये क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी, क्योंकि फोर को अंडर रूट करोगे तो वैल्यू क्या निकलता है, टू निकलता है, या टू का स्क्वायर करो तो फोर आता है, तो फोर अपना टू अंदर जाएगा तो क्या बन जाएगा, फोर बन जाएगा। So the value is D N equal to four two N minus one lambda R upon two micro under root का under root for the bright ring, ठीक है। नाउ अपने केस में मोस्ट ऑफ केस में फिल्म की, की वैल्यू क्या आती है, जो फिल्म है अपनी वो एयर है, हवा है, हवा बहुत होती है तो उसकी माइक्रो की वैल्यू हमेशा वन होती है, वन होती है तो ये वैल्यू यहाँ से गायब हो जाएगी और टू से फोर कट जाएगा तो बचेगा यहाँ क्या, टू।
तो फाइनल वैल्यू बता दो मुझे अंडर रूट में sir two of two n minus one lambda R. इस वैल्यू को याद कर लेना, इसके ऊपर न्यूमेरिकल बनता है। फॉर द ब्राइट रिंग उसका diameter क्या होता है न्यूटन रिंग का, under root, under root of two of two n minus one lambda R. Now we will see again for the dark ring. Now for the dark ring we have the formula for the path difference is 2 micro T cos theta plus lambda by 2. Okay, the path difference should be equal to the odd multiples of the lambda by 2, because R1 is was going at here and R2 was going at here, so path difference बढ़ता ही जा रहा था। So odd multiples होते हैं, so that's why इसका path का वैल्यू आता है 2n plus 1 lambda by 2, और उसके केस में क्या आता था ब्राइट के केस में n lambda only. Now in this case we have 2n plus 1 lambda by 2. We will put this value at here, so the output will be 2 micro Tn cos theta plus lambda by 2 equal to 2n plus 1 lambda by 2. Now क्या होगा, अपनी ये वैल्यू राइट साइड में चल जाएगी, तो एंड इसको अपन ब्रैकेट को ओपन कर देते हैं, two n lambda by two, two से टू कट गया, plus lambda by two, one के केस में माइनस में लेमडा बाई टू, ये पूरा गायब हो गया, एन लेमडा यहाँ पे बच गया, एंड कॉस थीटा की वैल्यू अपने अगेन जीरो ले ली परपेंडिकुलर के केस में, and cos theta equal to one. Now the value is two micro T n equal to n lambda. So now T n की वैल्यू हमें पता है, thickness R n square upon two R, and if we put the value at here we will have n lambda equal to micro R n square upon R. So if we calculate value of R square which is equal to n lambda R by micro. So now the last value Rn is equal to under root of n lambda R by micro. So अब you अगर एट द एंड हमें क्या चाहिए, diameter चाहिए ना, तो टू आर एन हो गया, आर एन हो गया तो टू की वैल्यू आगे पुट कर दी, टू अंदर जाएगा तो क्या बन जाएगा, फोर बन जाएगा, एंड अपन को क्या मिल गया, four lambda R n by micro. Micro की वैल्यू एयर के केस में क्या होती है, वन होती है, तो फाइनल वैल्यू बता दो सर, फाइनल वैल्यू हो गई under root of four n lambda R. ये किस केस में है सर, डार्क रिंग के केस में। और ब्राइट के केस में क्या थी, under root of two of two n minus one lambda R. Okay, so ये याद रख लेना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से। Now let's see the wavelength of the monochromatic light using the Newton's ring experiment. तो अपन को मोनोक्रोमेटिक यानी जिसका एक ही कलर हो उस लाइट का, उसकी वेवलेंथ फाइंड आउट करनी है, which is very easy because हमें diameter पता है। तो लेट सपोज अपन डार्क रिंग के केस में सोल्व करना चाहते हैं, आप ब्राइट के थ्रू भी कर सकते हैं, बट डार्क के लिए ईजी पड़ता है क्योंकि फॉर्मूला ईजी है। तो four lambda R N under root है, अंडर रूट को इस तरफ ले जाऊँगा तो डी स्क्वायर हो जाएगा, D square equal to four n lambda R. ठीक है, अब मैं four n plus P dark ring की बात कर रहा हूँ। सपोज कीजिए यहाँ पे बहुत सारी रिंग्स बनी हुई है, यहाँ पर ये एन नंबर की और यहाँ पे बी नंबर की है, इन दोनों को ऐड कर दूँ, यानी फोर्थ नंबर की और थर्टीन नंबर की, यानी कि ऑल ओवर मेरे को कितना है, मतलब ओरिजिन से देखूँ तो फोर और वो आगे थर्टीन, तो कितनी हो गई सेवनटीन। सेवनटीन्थ रिंग की मेरे को फाइंड आउट करनी है एक तरह से। तो एन प्लस पी की डार्क रिंग निकाल दी तो एन प्लस पी, एन की जगह वैल्यू रख दी अपन ने एन प्लस पी, तो four N plus P lambda R और D square. So now we will subtract both these values, तो output will be d square n plus p minus d n square equal to four n plus p lambda r minus four n lambda r. Simple subtract किया है, कुछ भी नहीं किया। नाउ अपन इसको खोलते हैं ब्रैकेट को, तो देखो एन वाली वैल्यू इससे इससे कट जाएगी, लास्ट में क्या बचेगी फोर पी लेमडा आर। अपने को क्या चाहिए, वेवलेंथ चाहिए, यानी कि लेमडा चाहिए। लेमडा को एक तरफ रखो, बाकी सबको उधर ले जाओ, तो ये वैल्यू तो एज इट इज है, नीचे क्या चल गया फोर पी आर, चला गया फोर पी आर। यही आपका फाइनल आउटपुट है वेवलेंथ के केस में। ये एक और फॉर्मूला हो गया अपने पास, तीन फॉर्मूले हो गए अब, और एक चौथा था थिकनेस वाला जो अपन ने प्रीवियस वीडियो में देखा। अब देखो फिफ्थ वन एक और फॉर्मूला है, ये भी आ सकता है। देखो अब तक अपन क्या कर रहे थे, माइक्रो को क्या कर रहे थे, हेयर के केस में हमेशा वन कर देते थे, लेकिन को सपोज एक क्वेश्चन आया जिसमें बोला कि इस बार माइक्रो लिक्विड यूज कर रहे हैं अपन, पानी के अंदर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा। तो उसके लिए आपको पूछ लिया कि भाई इसका इंडेक्स बताओ क्या आएगा, रिफ्रैक्शन इंडेक्स। तो आपको कैसे निकालना है, एयर के केस में आपको ये फॉर्मूला पता है, तो लिक्विड के केस में क्या करोगे, जो माइक्रो हटाया था उसको वापस लगा दो नीचे, ठीक है, दोनों को डिवाइड कर दो, डिवाइड कर दोगे तो D N square of air upon में D N square of liquid which is equal to, ये पूरा इससे हट जाएगा और माइक्रो बच जाएगा, तो माइक्रो की वैल्यू ये हो जाएगी। तो ये था हमारा final final formula. I believe आपको सारे फॉर्मूले अब समझ में आ गए हैं। न्यूमेरिकल अपन इस पर नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे नो डाउट, एंड इसकी भी प्रैक्टिस करवा दूंगा no doubt, don't worry. And अपना derivation पार्ट कंप्लीट होता है न्यूटनसन रिंग का, और यहाँ पर अपनी फिनिश होती है न्यूटनसन रिंग। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अपन माइकलसन इंटरफेरोमीटर। तो thank you so much watching this video, प्यार देने के लिए शुक्रिया। इसी तरह से प्यार देते रहिए, वीडियो को देखते रहिए। अगर कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में बताओ जरूर, एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत, ओके, लव यू।